अप हिल पे थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, बहुत सारे लोगों की गाड़ियाँ बंद हो जाती है। नमस्ते दोस्तों and welcome to my channel. आज इस video में हम लोग बात करने वाले हैं कि कार के clutch एंड एक्सेलरेशन को किस तरीके से यूज़ करना चाहिए। मैं आपको बहुत ही ईजी टेक्निक बताऊंगा जिससे आप लोगों को कार के clutch एंड एक्सेलरेशन को से कंट्रोल करने में आसानी होगा एंड आप जब भी कार चलाओगे तो आप अपने कार ड्राइविंग के स्किल को मास्टर कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं video. सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि clutch क्या होता है। बेसिकली clutch एक इंजन एंड आपके रियर व्हील के अंदर या व्हील के अंदर एक कनेक्शन होता है। सो फॉर एग्जांपल जैसे मैं इंजन स्टार्ट करता हूँ, जैसे मेरे कार का इंजन अभी स्टार्ट है एंड अगर मैं डायरेक्टली कार के गियर को शिफ्ट करता हूँ या मैं जब जस्ट डायरेक्टली स्टार्ट करता हूँ, अगर आप लोगों ने ऐसा चीज़ नॉर्मल देखा रहेगा कि फर्स्ट गियर में आप रखने के बाद बिना clutch प्रेस किए अगर आप गाड़ी स्टार्ट करते हो तो आपको झटका लगता है। सो सेम चीज़ कार के अंदर भी होता है, बाकी सारे व्हीकल के अंदर भी होता है, आपको झटका लगेगा। ऐसा झटका क्यों लगता है? क्योंकि आपका इंजन सडनली घूमने लगता है एंड आपका रियर व्हील या आपका व्हील आगे बढ़ने का कोशिश करता है। सो, वैसा चीज़ नहीं हो, इसीलिए आपके पास होता है clutch. सो, जब भी आप clutch प्रेस करके रखोगे तो आपका इंजन सिर्फ घूमेगा, आपका व्हील नहीं घूमेगा। आपको जब भी आगे बढ़ना है तो आपको धीरे धीरे clutch छोड़ना पड़ेगा ताकि आपका इंजन और आपका रियर व्हील कनेक्ट हो। अगर सडनली आप clutch भी छोड़ दोगे तो सोचो कि एक स्पीड बहुत ज़्यादा ज़्यादा स्पीड में घूम रहा है एंड एक स्पीड एक चीज़ ऐसे ही स्टॉप है। सो ये दोनों कनेक्ट करने का कोशिश करेंगे तो जैसे ही आपने अगर clutch छोड़ा आपका गाड़ी बंद हो जाएगा। ऐसा अगर आपके साथ हुआ है तो नीचे टाइप करना यस एंड आपसे आपके साथ ऐसा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि आप clutch धीरे धीरे छोड़ना स्टार्ट करोगे जिसके वजह से वो इंजन धीरे धीरे आपके व्हील के साथ कनेक्ट होगा एंड आपका गाड़ी धीरे धीरे आगे बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। इस चीज़ में बहुत ही ईजी है, मैं आपको प्रैक्टिकली भी ये चीज़ करके बताता हूँ कैसे करना है। दूसरा चीज़ है एक्सेलरेशन। सो एक्सेलरेशन बेसिकली क्या होता है कि फॉर एग्जांपल जैसे कि मैं नॉर्मल चीज़ उठाने का कोशिश कर रहा हूँ, मुझे लगा एक डब्बा है, मैं एक डब्बा उठाने का कोशिश कर रहा हूँ। अब वो डब्बे के अंदर मुझे पता नहीं कितना वेट है तो मैं सोचूंगा कि डब्बा शायद से खाली है, सो मैं उसको ज़्यादा ताकत नहीं लगाऊंगा। लेकिन जैसे मुझे पता चला कि यार वो डब्बे में ज़्यादा वेट है तो मैं ज़्यादा ताकत लगाऊंगा। बोलने का मतलब ये है कि एक्सेलरेशन, अगर आपने नॉर्मल एक्सेलरेशन रखा है तो उसका मतलब ये चीज़ है कि वो सिर्फ नॉर्मल घूम रहा है, नॉर्मल ताकत लगा रहा है। जब आपने एक्सेलरेशन प्रेस किया तो आपका इंजन ज़्यादा फोर्स करेगा एंड आपको ज़्यादा पावर देगा। अगर आपको ज़्यादा पावर मिलेगा तो आप ज़्यादा स्पीड में आगे बढ़ना स्टार्ट हो जाओगे। सो ये होता है एक्सेलरेशन के बारे में। सो आपको इन दोनों को सही तरीके से कंट्रोल करना है। अगर आपने ये चीज़ सही तरीके से नहीं किया तो मे भी हो सकता है कि आपका clutch डैमेज हो जाए या फिर मे बी आपके गियर बॉक्स में कुछ प्रॉब्लम हो जाए या फिर आपके इंजन को नुकसान हो सकता है। अभी मैं आपको पहले प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन बता देता हूँ एंड फिर मैं आपको बताता हूँ कि क्लच प्लेट किस तरीके से आपका बर्न होता है। ओके, तो जैसे आप लोग यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ पे मेरे पास तीन कंट्रोल है। ये है clutch, यहाँ पे एक्सेलरेशन एंड ये है मेरा ब्रेक।
ब्रेक एंड एक्सेलरेशन मैं दोनों अपने राइट लेग से यूज़ करूँगा एंड मैं क्लच प्रेस करूँगा ओनली लेफ्ट लेग से। जब भी मैं अपने लाइक यहाँ पे यहाँ पे आप देख रहे हो, जब भी मैं, मैं क्लच प्रेस करूँगा तो मैं एक्सेलरेशन नहीं दूंगा एंड जब भी मैं एक्सेलरेशन देते रहूँगा तब मुझे क्लच नहीं देना है। ये चीज़ के बारे में आपको ध्यान रखना है। दूसरा चीज़ ये है कि जब भी आप क्लच दे रहे हो तो जैसे आप यहाँ से फुल्ली प्रेस करो, ये हो गया आपका फुल प्रेस। ये चीज़ याद रखना कि इतना प्रेस किया तो ये फुल क्लच नहीं है, तो आपको यहाँ से लेके जाके पूरा एंड तक प्रेस करना है, ये हो जाएगा फुल क्लच। फिर इसके बाद आप जैसे धीरे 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 छोड़ना स्टार्ट करोगे, आपका क्लच आपके इंजन के साथ एंगेज होना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ही आपका इंजन के साथ क्लच एंगेज होगा, अगर आपने इंस्टेंटली छोड़ दिया सो आपका गाड़ी बंद हो जाएगा। लेकिन अगर आपने जैसे यहाँ पे पूरा फुल क्लच प्रेस करके रखा है सो आपका गाड़ी चालू रहेगा। धीरे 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 आप छोड़ना स्टार्ट करो, जैसे ही आपका क्लच एंगेज होगा आपको यहाँ से थोड़ा सा मतलब एक्सेलरेशन नहीं देना है, लेकिन धीरे धीरे आपका गाड़ी आगे बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। स्लो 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 इतने स्पीड में क्लच छोड़ो एंड धीरे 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 यहाँ से एक्सेलरेशन बढ़ाओ। सो जैसे ही क्लच आपने यहाँ से पूरा छोड़ दिया है, आपका एक्सेलरेशन थोड़ा कनेक्टेड है, कंट्रोल्ड है। फिर आप यहाँ से धीरे धीरे एक्सेलरेशन बढ़ाओ, जिसके वजह से आपका गाड़ी आगे बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। अगेन जैसे मुझे यहाँ पे गियर शिफ्ट करना है तो गियर शिफ्ट करने के लिए मैं एक्सेलरेशन यहाँ से पहले छोड़ूंगा, फिर यहाँ से क्लच प्रेस करूँगा एंड फिर मैं अपना गियर शिफ्ट करूँगा। गियर शिफ्ट करने के बाद फिर से मैं यहाँ से धीरे धीरे क्लच छोड़ूंगा एंड शुरू में मैं यहाँ से कनेक्ट करूँगा इस तरीके से। आपको ये चीज़ ध्यान रखना है कि कभी भी डायरेक्टली इंस्टेंटली क्लच छोड़ना नहीं है, ना ही डायरेक्टली इंस्टेंटली आपको क्लच प्रेस करना है। समझ में आया? तो ये मैं जिस तरीके से कर रहा हूँ, धीरे स्लोली क्लच प्रेस करो, आपका क्लच फुल्ली एंगेज हो जाएगा। स्लोली आप क्लच छोड़ो, आपका क्लच सही तरीके से कनेक्ट हो जाएगा। दूसरा यहाँ पे ये है एक्सेलरेशन। सो एक्सेलरेशन के बारे में भी मैं आपको बताता हूँ कि आप एक्सेलरेशन इतना ज़्यादा मत दे दो, ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। मे भी हो सकता है कि सामने कोई चीज़ है सो आप उसको ठोक दो। सो आपको एक्सेलरेशन देना है कुछ इस तरीके से कि धीरे धीरे आप करके आप एक्सेलरेशन दो एंड फिर धीरे धीरे करके आप एक्सेलरेशन छोड़ो। सडनली एक्सेलरेशन छोड़ने पर भी आपको झटका लग सकता है, सडनली क्लच छोड़ने पर भी आपको झटका लग सकता है। सो ऐसा झटका नहीं लगे एंड आप सही तरीके से अपना गाड़ी चला पाओ, इसके लिए आपको ये स्लोली स्लोली कॉम्बिनेशन करना है। तो लाइक अ क्लच, पहले मैंने फुल क्लच प्रेस किया, गियर शिफ्ट किया, गियर शिफ्ट करने के बाद मैं यहाँ से धीरे धीरे करके ये क्लच छोड़ रहा हूँ एंड फिर मेरा जैसे गाड़ी आगे बढ़ना स्टार्ट हो जाता है तो मैं यहाँ से धीरे धीरे एक्सेलरेशन देता हूँ इस तरीके से। अच्छा, अभी मैं आपको कुछ टिप्स और बता देता हूँ जो कि आपको हेल्प करेंगी। फॉर एग्जांपल, अगर थोड़ा आपका अपहिल वाला रीजन है या ऐसा स्लोपी एरिया है वहाँ पे, तो वहाँ पे क्या करना है, देखो ये चीज़ सब जगह पे काम में आएगा क्लच एंड एक्सेलरेशन वाला कॉम्बिनेशन, बट अपहिल पे थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, बहुत सारे लोगों की गाड़ियाँ बंद हो जाती है। अगर वैसा आपके साथ हुआ है तो प्लीज़ येस कमेंट कर देना। एंड अभी मैं आपको बताता हूँ कि क्लच किस तरीके से छोड़ना है जब भी आप अपहिल रीजन में हो। पहले मैंने फुल क्लच प्रेस किया, गियर शिफ्ट किया, फर्स्ट गियर में मैंने शिफ्ट किया है, सेकंड गियर पे मैं नहीं चलाऊंगा क्योंकि सेकंड गियर पे गाड़ी अपहिल रीजन में तुरंत ही लोड नहीं ले पाएगा। सो अगर आपको गाड़ी चलाना है तो फर्स्ट गियर में शिफ्ट करो अपहिल में एंड फिर अपना गाड़ी क्लच आपने गाड़ी स्टार्ट किया, गाड़ी जैसे ही स्टार्ट हो जाता है वैसे यहाँ से धीरे धीरे करके ये क्लच छोड़ो। जैसे ही धीरे धीरे करके क्लच छोड़ोगे आपका गाड़ी एंगेज होगा। अभी इससे ज़्यादा अगर आपने क्लच छोड़ा तो गाड़ी बंद हो जाएगा। आपको ये चीज़ करना है कि धीरे धीरे क्लच छोड़ना है। जैसे धीरे धीरे आपने क्लच छोड़ा सो आपका गाड़ी एंगेज हो जाएगा। आपका गाड़ी बिना ब्रेक लगा है या बिना ब्रेक प्रेस किए आपका गाड़ी वहाँ पर रुका होगा, बराबर। तो जैसे आप ब्रेक प्रेस करोगे आपका गाड़ी ब्रेक रिलीज़ करोगे आपका गाड़ी पीछे नहीं जाएगा। ये चीज़ याद रखना, आपका गाड़ी पीछे नहीं जाएगा। जैसे ही आपका गाड़ी पीछे नहीं जाएगा, सिर्फ ओनली क्लच के कंट्रोल में रहेगा, आपको यहाँ से एक्सेलरेशन देना है। फिर से मैं एक बार बता देता हूँ, आप लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल मेरा अपहिल रीजन पे गाड़ी खड़ा है, मैंने ब्रेक प्रेस करके रखा है। दूसरा चीज़ यहाँ पे मैं फर्स्ट गियर पे डालता हूँ, क्लच प्रेस किया है, क्लच धीरे धीरे छोड़ना स्टार्ट करता हूँ। जैसे क्लच छूटता है वैसे गाड़ी मेरा एंगेज होता है। जैसे मेरा गाड़ी एंगेज होगा मैं यहाँ से ब्रेक छोड़ दूंगा। ये चीज़ याद रखना, धीरे धीरे ब्रेक छोड़ना ताकि आपको समझ में आए कि आपका गाड़ी पीछे नहीं जा रहा है एंड सिर्फ ओनली क्लच के बेसिस पे आपका गाड़ी यहाँ पे कनेक्टेड रहेगा। जैसे ही क्लच के बेसिस पे आपका गाड़ी कनेक्टेड रहेगा, आपने यहाँ से क्या किया, धीरे धीरे एक्सेलरेशन दिया, सो आपका गाड़ी आगे बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। एंड जैसे आगे बढ़ना स्टार्ट हुआ मैंने यहाँ से क्लच छोड़ दिया। सो ये कॉम्बिनेशन आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा गाड़ी को आगे बढ़ाने के लिए। डाउन हिल में आप ये चीज़ कर सकते हो कि full clutch and brake press कर सकते हो। जैसे जैसे आपने यहाँ से फुल क्लच छोड़ा सो गाड़ी थोड़ा सा लाइक मूविंग हो जाएगा एंड जैसे ही गाड़ी थोड़ा सा मूविंग हो जाएगा आप ब्रेक छोड़ो एंड यहाँ से आप थोड़ा थोड़ा एक्सेलरेशन दो एंड धीरे धीरे ये क्लच दो। सो दैट्स इट, लाइक बहुत ही ईजी चीज़ है एंड आप सही तरीके से कर सकते हो। अच्छा, अभी मैं आप लोगों को ये चीज़ बताता हूँ कि क्लच प्लेट किस तरीके से डैमेज होता है। क्लच प्लेट बेसिकली डैमेज होता है कुछ इस तरीके से कि मैं यहाँ से क्लच छोड़ता हूँ, इतना क्लच पकड़ के रखता हूँ और यहाँ पे मैं एक्सेलरेशन देता हूँ। सो अगर ये चीज़ मैं करूँगा सो मेरा क्लच डैमेज हो सकता है, मेरा क्लच जल्दी से ख़राब हो सकता है एंड फिर प्रॉब्लम ये होगा कि मुझे अपना क्लच प्लेट रिप्लेस करना पड़ेगा। सो बेटर चीज़ ये है कि क्लच फुल्ली रिलीज़ करो एंड फुल्ली रिलीज़ करने के बाद आप अपना यहाँ से एक्सेलरेशन दो। हाफ क्लच लेके एक्सेलरेशन थोड़ा सा दिया, फिर इसके बाद क्लच छोड़ दो। समझ में आया? आपका गाड़ी बंद नहीं होगा कभी भी और आप इंस्टेंटली आप सही तरीके से आगे बढ़ना स्टार्ट करोगे एकदम smoothly. So that's it for the video. अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो प्लीज़ डू लाइक इट, नए हो तो मेरे चैनल पे सब्सक्राइब कर देना। अगर आपको इसके अलावा और भी कुछ डाउट है तो नीचे कमेंट कर सकते हो। Thank you so much for watching, stay safe, be safe and bye bye, good luck.